दोस्तों, अगर आप भी एक सी एस सी बी हैं, कॉमन सर्विस सेंटर चलाते हैं, तो दोस्तों आप सभी के लिए यह वीडियो बिल्कुल खास होने वाला है। दोस्तों, हाल ही में सरकार द्वारा जो कि sahara refund portal जो कि लॉन्च किया गया है, तो दोस्तों आप सभी किस प्रकार से sahara refund portal में काम करेंगे, किस प्रकार से निवेशकों का पैसा लौटाने के लिए फॉर्म को अप्लाई करेंगे, दोस्तों सी एस सी वैली ध्यान से इस वीडियो को अंत तक ज़रूर बात करें ताकि सारी स्टेप बाय स्टेप गाइडेंस समझ में आ जाए कि किस प्रकार से फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करना है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपको बिल्कुल भी सावधानी से फॉर्म को अप्लाई करना है, न कि किसी भी प्रकार का कोई फॉर्म में गलती करना है, नहीं तो पैसा रिफंड नहीं होगा। तो दोस्तों आप अगर सी एस सी बी हैं तो आपको यहाँ पे 20 से 30 रुपये कमीशन भी मिलने वाला है। तो किस प्रकार से आपको कमीशन मिलेगा, कौन-कौन से फॉर्म में जो कि गाइडेंस को फॉलो करना है ताकि अच्छे से आपको फॉर्म जो कि फिलअप कर सकें और अच्छे से फॉर्म को फिलअप करें। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा और बगल में जो बेल आइकन का निशान जो बना है उस पर टच करके और जो कि नोटिफिकेशन इनेबल कर लीजिएगा ताकि दोस्तों जो भी हम वीडियो दें वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और स्टेप बाय स्टेप सारी गाइडेंस हम इस वीडियो के माध्यम से जान लेते हैं। तो दोस्तों सी एस सी वैली खासकर इस वीडियो को अच्छे से ज़रूर देखें। तो दोस्तों हम आ चुके हैं केंद्रीय पंजीयन sahara refund portal पे। तो दोस्तों यह पोर्टल का लिंक जो कि हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, ना कि दोस्तों किसी भी प्रकार का लिंक जो कि सी एस सी से कनेक्ट किया गया है, ना ही सी एस सी के जो कि पोर्टल पे इसका लिंक कनेक्ट किया गया है। आप डायरेक्ट यहाँ पे आ सकते हैं इस जो कि यहाँ पे sahara refund portal के जो कि ऑफिशियल वेबसाइट्स के माध्यम से, और यहाँ से ही दोस्तों आप निवेशकों का जो कि फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। और आप किस प्रकार से यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे, स्टेप बाय स्टेप आप सारी गाइडेंस समझेंगे। पहले आपको क्या करना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, कौन-कौन से कागज़ लगेंगे। यानी दोस्तों आपको निवेशकों से यानी कस्टमर से बैंक पासबुक लेना है और आधार कार्ड लेना है और उनका दोस्तों एक फ़ोटो ले लेना है, ताकि दोस्तों आपको यहाँ पे आधार कार्ड जो भी है उसमें मोबाइल नंबर निवेशकों का यानी कस्टमर का मोबाइल नंबर लिंक होना अति आवश्यक है। विदाउट मोबाइल नंबर लिंक के आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों ओटीपी जो भी है आधार ऑथेंटिकेशन होगा तो उसमें आधार में जो मोबाइल नंबर नहीं लगा होगा तो दोस्तों यहाँ पे आप जो कि ऑथेंटिकेशन मोबाइल ओटीपी के बगैर नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं आप पंजीकरण कहाँ से करेंगे, कहाँ से फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे जमा करता पंजीकरण, यहाँ पे आपको एक लिंक मिलता है, यहाँ पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे जमा करता पंजीकरण आधार नंबर अंतिम चार अंक। तो यहाँ पे आपको चार अंक अपने अंतिम यानी आखिरी के चार अंक फिलअप करना है कस्टमर का, या स्वयं कर रहे हैं तो अपना स्वयं का।
और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिलअप करेंगे, जो आधार कार्ड से लिंक है उस नंबर को आप नीचे बॉक्स में ये जो कि इंटर कर देंगे। उसके बाद मोबाइल नंबर और जो भी आधार नंबर है चार अंक का वो सारा फिलअप करने के बाद आप यहाँ पे दोस्तों ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जो कि ओटीपी प्राप्त करने वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ से सारा कुछ डिटेल फिलअप करना है। लेकिन दोस्तों अब आपको login करना है तो यहाँ पे login वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मैंने बताया कि आप किस प्रकार से दोस्तों फॉर्म को रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो दोस्तों अभी मैं फॉर्म जो कि रजिस्ट्रेशन नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों मैं अभी इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि यहाँ पे शायद थोड़ा प्रॉब्लम है। अगर आप डाटा भी से सबमिट कर देते हैं तो आगे प्रॉब्लम हो सकता है, प्रॉपर तरीके से काम करना स्टार्ट हो जाएगा। तभी दोस्तों आप यहाँ से फॉर्म करना दो एक दो दिन में प्रॉपर तरीके से काम करना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों जैसे फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएगा हम उस पर आपको डेडिकेट वीडियो बना देंगे। और दोस्तों वीडियो सबसे पहले पाने के लिए जो कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में जो बेल आइकन है उसको भी आप टच करके इनेबल कर लीजिएगा, ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके और सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। तो दोस्तों ये थी थोड़ी सी जानकारी, मैंने सोचा क्यों ना आपको अवगत करा दिया जाए, बता दिया जाए। अब दोस्तों बात करते हैं कमीशन की, तो आप कस्टमर से बीस से तीस रुपये चार्ज कर सकते हैं और यहाँ पे दोस्तों आपको अलग से कोई कमीशन नहीं दिया जाएगा। आप यहाँ पे दोस्तों अपने कस्टमर से ही दस से बीस या बीस से तीस अपने जो भी कस्टमर से चार्ज कर सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।